Hello friends, NDC News देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ अर्शना कॉशल NDC News हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरिज तो दोस्तों देखना ये रहेगा कि आज NDC News में आपके लिए क्या है स्पेशल आई डालते हैं नज़र एक स्टूर्डन छे साल से रिलेशनेंशिप में था लेकिन अब लड़के की मा उस रिष्टे को खत्म कराना चाहती है ब्रेक अप कराने की वजह भी बहुत शौकिंग है जिसको जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे लड़के की मा इसलिए ब्रेक अप कराना चाहती है क्योंकि अब गरला फेन लड़के के साुटेली बहन बन चुकी है दोनों के विश्टे में तब घुचाल आया जब लड़के की मा ने लड़की के पिटा से शादी कर ली जिसके बाद दोनों भाई बहन बन गए अब दोनों को समझ नहीं आ रहा कि इस रिष्टे को कैसे आगे बढ़ाया जाए स्टूजेंट ने अपनी अजिबो ग्रीब समस्या रिडिट पर शेयर की है जिसको पढ़कर है कोई शॉक्ड है लड़के ने लिखा मैं और मेरे गरला फ्रेंच बेज साल के वे और हम दोनों बचपस से ही एक दूसरे को जानते हैं और 14 की उम्र से एक दूसरे को डिट कर रहे हैं हमने एक ही स्कूल में पढ़ाई की और कॉलेज में भी साथ है लेकिन अब न सिर्फ हम साथ पढ़ते हैं बलकि साथ भी रहते हैं क्योंकि मेरी माने लड़की के पिता से शादी कर ली है। आगी की कहानी बताते हुए लड़के ने लिखा मेरी मा और लड़की के पिता जब पहली बार मिले तो दोनों का तलाग हो चुका था। दोनों रोज मिलने लगे और एक दूसरे को डिट करने लगे। हम इस बात से नाराज थे और दोनों को अलग करना चाहते थे। लेकिन जब वो डेट कर रहे थे तो उन्हें हम से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो हमने भी कुछ नहीं किया। दोनों का जब अफेयर चल रहा था। तब हम स्कूल में थे लेकिन पिछले साल दोनों ने शादी कर ली और एक ली घर में रहने लगे। अब दोनों को हमारे रिष्टे से प्रॉब्लम है। अब लड़के की मा लड़की को उसकी बहन बताती है। लड़के ने लिखा ये सारी चीजे अब समझ से परे हैं। जब मैंने पूरी बात अपने असली पिता को बताई तो उन्होंने मेरी मा को पागल करार दे दिया। और कोई भी उम्मीद रखनी से मना कर दिया। मैं लड़की से बहुत प्यार करता हूं। और हम 6 साल से साथ हैं, हम फिलहार चाहकर भी अलब नहीं हो सकते। क्योंकि पढ़ाई और बाकी के जिन्दगी के लिए हमारे पास पैसे नहीं है। मैं उसी के साथ अपनी पूरी जिन्दगी जीना चाहता हूं।